श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। सोमवार के दिन का शास्त्रों में विशेष महत्व माना गया है। इसी के प्रकार दोस्तों ये भी कहा गया है कि सोमवार के दिन कुछ विशेष उपाय विशेष तौर से करने से कहा जाता है कि विशेष फल की प्राप्ति होती है और भगवान शिव का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों आज हम आप सभी को सोमवार के कुछ अचूक उपाय बताने जा रहे हैं जिसे आप सभी को प्रदोष के समय करना चाहिए। दोस्तों इन उपायों को करने से भगवान साक्षात शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है, जीवन की गरीबी दूर होती है, जीवन की निर्धनता दूर होती है, जीवन के संकट दूर होते हैं, जीवन की प्रत्येक विपदा से आपको छुटकारा प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों भगवान शिव ने स्वयं कहा है कि सोमवार के दिन अगर कोई व्यक्ति विशेष रूप से हमारी पूजा करता है, हमें जल अर्पित करता है और व्रत आदि करता है, उसकी तिजोरी मैं धन से भर देता हूँ और उसके घर में कभी धन की कमी नहीं होने देता हूँ। इसी के साथ ही दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा और हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा। दोस्तों कहा जाता है कि सोमवार के दिन अगर कोई व्यक्ति एक लोटा जल भगवान शिव की शिवलिंग पर अर्पित कर दे तो उसे बहुत ही बड़ा फल माना जाता है और उसे बहुत ही पुण्य माना जाता है। कहा जाता है कि इससे भगवान शिव का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों आज की शाम आप सभी को मात्र एक लोटा जल लेना है या फिर कच्चा दूध ले सकते हैं, और कच्चा दूध लेंगे तो अच्छा रहेगा, कच्चा दूध ले लीजिए। और आप लोगों को लेना है गेहूं, जो धान आता है गेहूं, गेहूं के दाने लेने हैं आपको एक, अपनी इच्छा अनुसार ग्यारह या फिर इक्कीस या फिर एक सौ आठ, इतने दाने लेकर गेहूं के आप लोगों को जाना है शिव मंदिर में। वहां पर जाकर आप लोगों को और इन दोनों चीज़ों के साथ एक दीपक भी आपको लेकर जाना है और जाने के बाद में आप लोगों को उस दीपक को घर, भगवान शिव के मंदिर की चौखट पर जला देना है और उस जो चावल लेके गए हैं उन्हें अपनी मनोकामना बोलते हुए आप लोगों को जलाधारी पर अर्पित कर देना है। साथ ही वो जो एक लोटा कच्चा दूध है उसे आप लोगों को प्रदोष के समय आज शिवलिंग पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए अर्पित कर देना है। इससे दोस्तों आपकी निर्धनता समाप्त होती है, जीवन की कंगाली दूर होती है और घर में धन का आगमन होता है, घर के दुख संकट सब दूर होते हैं। तो आप सब इस कार्य को कीजिएगा, बहुत अच्छा आपको लाभ प्राप्त होगा। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।